तेजस्वी यादव के विदेश जाने के बाद लालू प्रसाद यादव ने Bihar के राजनीति में पूरे तरीके से बदलाव ला दिया है। लालू प्रसाद यादव ने पूरे राजनीति को अपने स्टेयरिंग पर ला दिया है और उसे खुद वो हैंडल कर रहे हैं। लालू प्रसाद यादव फैसले लेने में सबसे तेज रहते हैं और इसके लिए उनको किसी से अनुमति लेने की बेहद ज़रूरत नहीं है। देखिए, लालू प्रसाद यादव ने कल जिस तरीके से कांग्रेस के मंच से लगातार जो बातें कही उसकी चर्चा तो हो ही रही है, लेकिन लालू प्रसाद यादव ने जिस तरीके से नीतीश और तेजस्वी के अब्सेंटी में फैसला लिया है उस पर कहीं ना कहीं Bihar की राजनीति डगमगा सकती है। तेजस्वी यादव विदेश में हैं, जापान में हैं और टूरिज्म को लेकर के वो काम कर रहे हैं। Bihar में टूरिज्म पर कैसे बात हो, कैसे विकास का काम आगे बढ़े टूरिज्म पर, उस पर चर्चाएं हो रही हैं। इधर लालू प्रसाद यादव ने एक के बाद एक लगातार Bihar के राजनीति में फैसले लेने शुरू कर दिए हैं। आप सबको पता है कि इंडिया गठबंधन जब से बना है तब से नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव, चाहे कांग्रेस हो, इस पर चर्चाएं तेज हो गई हैं। सीट शेयरिंग के फॉर्मूले पर लालू प्रसाद यादव से ना तो नीतीश कुमार की बातचीत हुई है और ना ही कांग्रेस सीट शेयरिंग के फॉर्मूले पर नीतीश से बातचीत कर रही है। नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव से बिना पूछे लालू प्रसाद यादव एक के बाद एक धड़ाधड़ फैसले ले रहे हैं। तो गांधी मैदान में होने वाली रैली पर लालू प्रसाद यादव ने एक बड़ा फैसला ले लिया है कि जनसंख्या के आधार पर सत्ता का बंटवारा होगा। लालू प्रसाद यादव के इस फैसले से कहीं ना कहीं एक तरफ जहां तेजस्वी यादव की मुहर नहीं लगी है तो नीतीश कुमार की नाराजगी भी कहीं ना कहीं बढ़ सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि जिस तरीके से Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि जाति आधारित गणना के बाद जनसंख्या पर जनसंख्या के आंकड़े के हिसाब से पूरे देश में सत्ता का बंटवारा हो जाएगा। पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान में भाजपा हटाओ देश बचाओ रैली होगी और उसके पहले में वहां पर ये ऐलान करते दिख सकते हैं, लेकिन इसकी चर्चाएं तेज हो गई हैं। उन्होंने कहा कि यहां से जो हवा देश में फैलेगी वो नरेंद्र मोदी, अमित शाह और आरएसएस का सूफड़ा साफ कर दी। लालू प्रसाद यादव ने कांग्रेस मुख्यालय के सदाकत आश्रम में नीतीश और तेजस्वी के अब्सेंटी में ये बातें कह दी हैं। राजद प्रमुख ने कहा कि देश संकट से गुजर रहा है, राम रहीम के बंदों के बीच नफरत फैलाई जा रही है। इन तमाम बातों के बीच में क्या लालू प्रसाद यादव के इस फैसले पर तेजस्वी यादव मुहर लगाएंगे या फिर नीतीश कुमार की चर्चाएं तेज होंगी? क्या नीतीश भी बड़ा फैसला ले सकते हैं? इन पर अब चर्चाएं तेज हो गई।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी।
पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।